किसी ने सच कहा है, तुम मुझे जल दो मैं तुम्हें जीवन दूँगा हेलो एवरिवन, वेलकम है आपका आपकी अपने प्यारे यूट्यूब चानल अग्वेंचर अर्बन फार्मिंग में तो फ्रेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है, पोधू को पानी देने के लिए बहतरी garden tools, gardening tools for watering plants जैसे कि हम सभी को पानी पीने के लिए हमें गिलास की ज़रूरत होती है, ठीक वैसे ही पोधू को पानी देने के लिए water, can या अन्य watering tools की ज़रूरत परती है चाहे इंडोर प्लांट्स हो या घर के बाहर गार्डन के ग्रो बैक्स या हैंगिंग बास्केट में लगे पोधे सभी को पानी देने के लिए एक उप्यूक्त गार्डन टूल्स की जरूरत पड़ती है तो फ्रेंड्स इस वीडियो में मैं आपको पोधो को पानी देने के लिए उनी टूल्स के बारे में कम्प्लीट इन्फोर्मेशन दूंगी पोधो को पानी देने के लिए watering tools के नाम और पोधो में पानी डालने के लिए watering tools का उप्योग कैसे करें ये सभी जानने के लिए इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए पोधो में पानी डालने के लिए best gardening tools watering tools for gardening Home Garden या Rooftop Garden में लगे पोधों को पानी देने के लिए निम्न Watering Tools उप्योग किये जाते हैं पहला Watering Can Watering Can for Plants Watering Can एक Potable Container होता है जिसमें आम तोर पर एक Handle और एक Funnel होता है इसका इस्तिमाल बगीचे में या घर की छत, बालकनी में या ग्रोबैक्च में लगे पोधे में पानी डालने के लिए किया जाता है इसके अलावा पोधों को नीम उइल स्प्रे करने के लिए भी Watering Can का उप्योग किया जाता है प्लास्टिक से बनी एक लीटर से लेकर दस लीटर तक की Watering Can आपको लोकल मार्किट में या ओनलाइन असानी से मिल जाएगी या फिर आप हमें कॉंटेक्ट करके भी खरीच सकती है Watering Can छोटे और मीडियम साइज के गार्डन्स के लिए अधिक सूटेबल होती है Home Gardening, Rooftop Gardening, Kitchen Gardening और Balcony Gardening में पोधों को पानी देने के लिए Water Can सबसे Best Tool है सबसे पहले जितने पोधों को पानी देना है उसके अनुसार उतना पानी Water Can में भर ले फिर जिन पोधों में पानी देना है इस टूल की मदद से उन पोधों में पानी Shower के रूप में दिया जा सकता है High Pressure Garden Spray Pump High Pressure Garden Sprayer एक बेहद उप्योगी Watering Tool है इसमें से पानी प्रेशर के साथ तेज फुवार के रूप में बाहर निकलता है इसी वज़े से पोधों में पानी डालने के अलावा इसका इस्तमाल पोधों पर जमी धूल को साफ करने और पोधों पर चिपके एफिट्स जैसे छोटे कींटों को दूर करने में भी किया जाता है हाई प्रेशर स्प्री बॉटल की मदद से पोधों पर कीट नाशकों और लिक्वट फेटिलाइजर का फॉलियर स्प्रे भी किया जाता है होम गार्डनिंग के लिए एक लीटर से लेकर दो लीटर तक का गार्डन स्प्रेयर बेस्ट होता है घर के अंदर लगाए जाने वाले पोधो और हैंगिंग बास्केट में लगे पोधो में पानी डालने के लिए हाई प्रेशर गार्डन स्प्रे पंप बेस्ट आप्शन है सबसे पहले गार्डन स्प्रे पंप में एक ये दो लीटर के लेवल तक पानी भरे इसके बाद स्क्रू कैप को लगाए और प्रेशर बार को उपर और नीचे तक तब तक पम करें जब तक कि उसे उपर की और खींचना मुश्किल ना हो जाए अब हाई प्रेशर गार्डन स्प्रेपम की बटन को दबाते हुए पोधे या सीडलिंग पर पानी का छड़काव करें तीसरा, ड्रिप इरिगेशन सिस्टम पोधो को पानी देने के लिए ड्रिप इरिगेशन वैविदी है जिसमें पानी बूंद-बूंद के रूप में पोधो की जड़ों तक पहुँचता रहता है इसके लिए ड्रिप इरिगेशन किट को होम गार्डन में लगाया जाता है इसके इस्तिमाल से पानी और समय दोनों की बचत होती है और पोधो को सही समय पर उचित मातरा में पानी मिलता रहता है कहीं लोगों को ज़ादा वजन उठाने में तकलीफ होती है ऐसे में गार्डन में लगबख सभी पोधों में इस सिस्टम को अपनाने से पोधों में कभी भी ओवर वाटरिंग की समस्या उतपन नहीं होती है बड़े गार्डन में लगए कई सारे पोधों को उचित मातरा में पानी अपने आप मेंता रहे इसके लिए drip irrigation kit बेहद उपयोगी है सबसे पहले मुख्य pipe line में grow bag की दूरी के आधार पर feeder pipe line को काट ले अब feeder pipe के एक सीरे पर connector और दूसरे सीरे पर drip amulator जिससे पानी बून के रूप में बाहर निकलता है उसे लगाएं feeder pipe line को connector की मदद से मुख्य pipe से जोड़ दे और drip amulator को पोधे के पास लगा दे अब पानी की मुख्य pipe line को पानी वाले नल से जोड़ दे और pipe के दूसरे लास्ट सीरे को मोर कर end cap से बंद कर दे ताकि पानी बहार ना निकले अब नल को खुला छोड़ दे नल खोलने के बाद पानी drip amulator से बून के रूप से निकलने लगता है 4. hose pipe hose pipe सबसे common watering tool है इसकी मदद से छोटे से लेकर बड़े garden तक को पानी असानी से दिया जा सकता है garden hose को इस्तमाल करने के लिए pipe के एक सीरे को नल से जोड़ दिया जाता है और दूसरे सीरे से पानी धार के रूप में निकलता है home gardening के लिए आपको अच्छी quality का garden hose खरीदना चाहिए जो लंबे समय तक चल सके तो friends इस वीडियो में आपने जाना होगा कि पोधो को पानी देने के लिए watering tools की complete information यदि आपके मन में भी किसी tools से related कोई भी सवाल है तो आप उसे comment box में जरूर लिखिए यदि आप भी in watering tools को purchase करना चाहते हैं तो आप description में mention number पर हमें contact करके उसे असानी से खरीच सकते हैं और अगर आप अपने plants को grow bags में grow करना चाहते हैं तो उमहा grow medium mixture सबसे best choice रहता है उमहा grow medium mixture में plants जल्दी से grow होते हैं और result भी अच्छे देते हैं उमहा grow medium mixture एक ऐसा soilless, chemical free, natural और 100% organic medium है जिसमें plants को एक healthy growth मिलती है ये ready to use medium है आप हमें contact करके grow bags और उमहा grow medium mixture को असानी से खरीच सकते हैं और उनमें अपने पोधों को grow कर सकते हैं I hope आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी तो आप हमने friends और अपने relatives के साथ हमारी वीडियो को ज़रूर share कीजिए और हां हमारे चैनल को like, share and subscribe करना ना भूले till then enjoy gardening and keep connected with nature bye bye and see you soon